सुप्रभात, मैं Pragati Kour, राष्ट्रीय कैडेट कोर मोगा। मेरा रेजिमेंटल नंबर है P B S W one nine one six nine four eight five.
Bharat में 7 नवंबर राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो मैं आज इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को कैंसर के ऊपर दी गई कुछ जानकारियाँ साझा करूँगी कि कैंसर कैसे होता है, क्यों होता है, इसके प्रमुख लक्षण क्या है और कैंसर केयर इंडिया इस लड़ाई में हमारी अहम भूमिका कैसे बनकर उभर आई।
कैंसर एक ऐसा जानलेवा और गंभीर बीमारी है जिससे सबसे ज़्यादा लोगों की मृत्यु होती है। विश्व में इस बीमारी की चपेट में सबसे अधिक मरीज हैं। देखा जाए तो पूरे विश्व में यह बीमारी फैल चुकी है। इस बीमारी को डिटेक्ट करने, इसकी रोकथाम करने और जागरूकता फैलाने हेतु हर वर्ष 7 नवंबर राष्ट्रीय स्तर पर कैंसर जागरूकता दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस का प्रमुख उद्देश्य है कि लोगों में कैंसर के लक्षणों को पहचान पाने के लिए प्रयास कराना, उनमें जागरूकता बढ़ाना एवं लोगों को शिक्षित करना। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद के अनुसार देश में प्रति वर्ष 10 लाख से अधिक कैंसर के मामले सामने आते हैं और 4 लाख से अधिक लोग तंबाकू का सेवन करने से कैंसर पीड़ित होते हैं। पुरुषों में 45% नए कैंसर के मामले तंबाकू सेवन के कारण ही होता है। महिलाओं में स्तन कैंसर के सबसे अधिक मामले हैं। कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी की रोकथाम के लिए कैंसर केयर नाम की प्रमुख संगठन विश्व भर में हर स्तर पर विभिन्न कैंप, लेक्चर और सेमिनार का अरेंजमेंट करती है। यहाँ तक कि सामान्य जनता पर भी फोकस किया जाता है। इस बीमारी के लक्षण के बारे में भी बताया जाता है, कैसे प्रिकॉशन लिया जाए इसके बारे में भी बताया जाता है। कैंसर के कुछ लक्षण जैसे कि लंबे समय तक गले में खराश होना, कहीं से भी पानी या रक्त बहाव होना, किसी भी घाव का लंबा समय तक ठीक ना होना, भूख कम लगना, वजन का कम होना और मुहासे इत्यादि ही कैंसर के लक्षण हैं।
कैंसर से डरे नहीं, इससे लड़ें, क्योंकि सही समय पर जांच एवं चिकित्सा करने से हम सब रोग मुक्त हो सकते हैं। जय हिंद।